ट्विटर पर ट्रेंडिंग में आया बजरंग पुनिया का बयान, ट्रैक्टर लेकर दिल्ली चलो हैशटैग से कर रहा ट्रेंड। दिखने लगा बजरंग पुनिया की अपील का असर, ट्विटर पर दिल्ली पुलिस के बाद दूसरे नंबर पर ट्रेंड कर रहा। बीते कुछ दिनों से भारतीय महिला पहलवानों का दिल्ली के जंतर मंतर पर प्रदर्शन जारी है। बजरंग पुनिया ने सीएम अरविंद केजरीवाल की भाषा में बात करते हुए अपना एक बयान दिया। उनका यह बयान ट्विटर पर ट्रैक्टर लेकर दिल्ली चलो हैशटैग से ट्रेंडिंग में चल रहा है। आपको बता दें कि बजरंग पुनिया के इस बयान के बाद वह ट्विटर पर दिल्ली पुलिस के बाद दूसरे नंबर पर ट्रेंड कर रहे हैं। दिल्ली पुलिस तीन सौ बारह हजार ट्वीट के साथ ट्रेंड में है, तो वहीं बजरंग पुनिया का बयान ट्रैक्टर लेकर दिल्ली चलो हैशटैग इकतीस दशमलव पाँच हजार ट्वीट के साथ ट्रेंडिंग में है। इसके साथ ही रेसलर प्रोटेस्ट हैशटैग अड़सठ दशमलव नौ हजार ट्वीट के साथ ट्रेंडिंग में चल रहा है। दिल्ली के जंतर मंतर पर प्रदर्शन के चलते देर रात बवाल के बाद बजरंग पुनिया ने देशवासियों से सीएम अरविंद केजरीवाल की भाषा में अपील करते हुए कहा कि आज देश का नाम रोशन करने वाले पहलवानों को पूरे देश के समर्थन की जरूरत है। सभी को दिल्ली आना चाहिए। पुलिस हमारे खिलाफ बल प्रयोग कर रही है, महिलाओं को गाली दे रही है। बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ कुछ नहीं कर रही है। इसके बाद उनका यह बयान ट्विटर पर ट्रेंडिंग में आ गया। आपको बता दें कि उनतीस अप्रैल को दिल्ली के जंतर मंतर पर पहलवानों से मुलाकात के बाद दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने मीडिया कर्मियों से बात करके कहा कि एफ आई आर के लिए पहलवानों को सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाना पड़ा। इसके लिए जो लोग भारत से प्यार करते हैं, मैं उन सभी से अपील करता हूं कि वह छुट्टी लेकर यहां आएं, जंतर मंतर पर पहलवानों के साथ खड़े हो जाएं। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जो भी भारत के साथ खड़ा है, इन बच्चों ने देश का नाम इसलिए थोड़ी ही रोशन किया था कि उन्हें इस तरह की परेशानी झेलनी पड़ जाए। कृपया हमारी वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।